आज की बॉडी प्रो टीवी चानल की एक और विडियो में आपका स्वागत है। आज हम इस विडियो में बात करेंगे कि आप अपने पात्ना के साथ बैट पे ऐसा क्या करें कि आपकी सेक्स लाइफ फिर से पट्री पर आ जाए। सेक्स जोडों के लिए यहां दिखाने का एक विशेश तरीका है कि वे एक दूसरे से कितना प्यार करते हैं। जब दो लोग शादी शुदा होते हैं तो इसका मतलब है कि उन्होंने एक दूसरे के प्रती पूरी तरह से प्रतिबंध होने का वादा किया है। लेकिन कभी-कभी अलग-अलग कारणों से विवाहे जोडे उठना सेक्स नहीं करते हैं या बिलकुल बंद कर देते हैं। जब ऐसा होता है तो दोनों लोगों के लिए यह समझना महत्वपूर्ण है कि यह एक संबेदल शीज जिती है और चीजों को भेतर बनाने का प्रयास करें। आपके रिष्टे में प्यार और निकर्टा वापस लाने के यह हैं पांच तरीके। एक दूसरे को लुभाना सबसे पहले एक ऐसे जोड़े के बारे में बात करते हैं जो एक साथ अधिक आनंग लेना चाहते हैं। वे एक दूसरे को विशेश और प्यार का एहसास कराने की कोशिश कर सकते हैं। इसे लुभाना कहा जाता है। ऐसा करने का एक तरीका विशेश कफ्रे पहनना है जो उन्हें आकरशत महसूस कराती हैं। उनके बीच थोड़ी सी जगा रखना महत्वपूर्ण है ताकि वे एक दूसरे में उत्साहित और रुची महसूस कर सके। दूसरा काम अधिक चुम्बन करें भरपूर उत्साह और पूर्जा के साथ। इसके बारे में सोचने पर पता चलता है कि प्यार और आकरशन की शुरुवात एक दूसरे को देखने और फिर चुमने से होती है। इसलिए आप दोनों को जितना हो सके एक दूसरे को चुमने का आनद लेने की कोशिश करनी चाहिए। फिर आप यहार देखकर आश्चरेच कित रह जाएंगे कि प्रेम प्रसंग के दौरान आपका अनुभव कितना अद्भुत होगा। तीसरा काम है एक दूसरे को गले लगा कर बात करना। जब आप अपने पती के साथ दिस्तर पर होती हैं, तो इसका मतलब यहार नहीं है कि आपको तुरंट सेक्स करना होगा। आप बस एक दूसरे को गले लगा सकते हैं और बात कर सकते हैं। आप कभी नहीं जानते कि बातचीत कब किसी और बात पर पहुंच जाए। चौथा कार्य बताता है कि भले ही आप नियंत्रन में रहना पसंद करते हों, लेकिन दिस्तर पर हमेशा एक ही साथी का हावी होना जरूरी नहीं है। यह भूमिकाओं को बदलने और दूसरे साथी को कार्यभार संभालने की अनुमती देने की सलाह देता है, जो आपके यौन संबंदों में सकारात्मक बदलाव ला सकता है। अगर आप सेक्स के मोर में नहीं है और आपकी सेक्स ड्राइफ कम हो रही है, तो बिस्तर पर जितना हो सके एक दूसरे को छूने की कोशिश करें। एक दूसरे को छूने से आपके मस्तिश को सेक्स के लिए तयार करने में मदद मिल सकती है। शरीर के समवेदन शीर क्षेत्रों को चूने पर ध्यान दे इससे यौन अनुभवों में सुभार हो सकता है पाज़वा काम है नगन होकर सोना अपने साथी के साथ बिना कप्रों के सोना एक सेक्सी और अंत्रंग अनुभवख हो सकता है खास कर अगर आपको अंतरंग हुए कुछ समय हो गया हो। घनिष्ट शाररिक संपर्ग दोनों भागीदारों के बीच यौन इच्छा को फिर से जगा सकता है।